अगर आप बिहार में रहते हैं और युवा हैं और आपके पास नौकरी नहीं है और आपने अपनी ट्वेल्थ तक की पढ़ाई पूरी कर ली है तो क्या आपको पता है कि बिहार सरकार हर महीने उन सभी बच्चों को पैसे देती है? अगर आप नहीं जानते हैं तो आइए आपको बताते हैं कि ये स्कीम क्या है और अगर आपको नहीं पता है तो इसको कैसे पूरा किया जाएगा, कैसे भरा जाएगा और उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी होंगे। तो आइए हम नीतीश सरकार के इस युवा के स्कीम के लिए बताते हैं जिसके तहत नीतीश सरकार हर महीने युवा को पैसे देती है। बिहार में महागठबंधन सरकार की ओर से कई स्कीम चलाई जा रही है। इसमें नीतीश कुमार की ओर से शुरू की गई कई ऐसी सरकारी योजनाएं हैं जिसका लाभ आम लोगों को मिल रहा है। इसी कड़ी में एक योजना बिहार सरकार की है जिसके तहत बारहवीं पास युवाओं को हर महीने एक निश्चित रकम प्रदान की जाती है। हम आपको बताते हैं कि आप घर बैठे कैसे इस योजना का लाभ ले सकते हैं। रकम सीधे आपके अकाउंट में हर महीने आ जाएगा। इसके लिए आपको एक छोटी सी प्रक्रिया से गुजरना होगा। बिहार सरकार berozgari bhatta yojna चलाती है। इसके तहत राज्य के बेरोजगार युवाओं के लिए हर महीने एक हज़ार रुपये का प्रबंध किया गया है। सरकार की ओर से ये भत्ता लाभुक नौजवानों के सीधे अकाउंट में भेजी जाती है। अभी तक हजारों युवा इसका लाभ उठा रहे हैं, तो वहीं ग्रामीण इलाके में इसकी जानकारी नहीं होने से युवा इसका लाभ नहीं ले पा रहे हैं। सरकार की इस योजना का लक्ष्य है कि युवाओं को आर्थिक तौर पर अपने पॉकेट खर्च और बाकी पढ़ाई वाले खर्च के लिए किसी का मुंह ना देखना पड़े। इस योजना की सबसे खास बात यह है कि इसका लाभ स्नातक और परस्नातक पास युवा भी उठा सकते हैं। ये योजना तब तक किसी भी युवा के लिए प्रभारी है जब तक उसकी नौकरी नहीं मिल जाती है। युवाओं को इस योजना का लाभ लेने के लिए कुछ जानकारी शेयर करनी होगी, उसके बाद उनके खाते में पैसा आने लगेगा। पात्रता की बात करें तो युवा को बिहार का निवासी होना चाहिए। आवेदन करने वाले युवक के परिवार की सालाना आय तीन लाख रुपए से कम होनी चाहिए। उसकी उम्र 21 साल से लेकर 35 साल के बीच होना चाहिए। उसे कम से कम दसवीं पास जरूर होना चाहिए। आवेदन करने के लिए युवा को अपना आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड की कॉपी और बैंक का विवरण देना होगा। उसके अलावा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आधार से लिंक है और पासपोर्ट साइज फोटो के अलावा मार्कशीट और शैक्षणिक योग्यता वाले सर्टिफिकेट देने होंगे।
इसका लाभ लेने के लिए श्रम संसाधन विभाग की वेबसाइट जिस पर जा सकते हैं। वेबसाइट क्या है वो आइए आपको बताते हैं। वो वेबसाइट है W W W dot seven Nishchay Yuva mission dot Bihar dot government dot in पर जाना होगा। यहाँ पर निबंधन की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। फॉर्म भरने के बाद आपको आईडी और पासवर्ड मिलेगा, उसके बाद इसे लॉगिन कर सकते हैं। फिर आप फॉर्म भरकर इसे सबमिट कर देंगे, जिसके बाद सफलतापूर्वक सबमिट होने का संदेश आएगा। फिर अगले महीने से आपके खाते में पैसे आने लगेंगे। तो फिर देर किस बात की, जल्द से जल्द जाए और नीतीश सरकार की ये स्कीम का फ़ायदा उठाए, क्योंकि बिहार सरकार ये स्कीम युवा पीढ़ी को दे रही है ताकि उनका पॉकेट खर्च निकले और आगे की पढ़ाई में किसी का मुंह देखना ना पड़े। अगर आप बारहवीं पास है तो जल्द से जल्द आज ही जाए और जो वेबसाइट मैंने आपको वीडियो में बताया है उस वेबसाइट पर जाकर अपना फॉर्म सबमिट कर दे। कुछ ज़रूरी दस्तावेज आपको भरने होंगे जिसका मैंने वीडियो में मेंशन कर दिया है, तो जल्द से जल्द जाए और वीडियो को देखें और तुरंत से तुरंत अप्लाई कर दे।